In this video, we are going to solve question no. 8 and question no. 9. So, in question no. 8, we have to express 49 as the sum of 7 odd numbers. So, सब से बहले हम question no. 8 solve करेंगे. So, अगर हमें पता है कि जैसे 1 plus 3, तो इक किस के को लोता है? 2 के square के को लोता है. और similarly, जैसे 1 plus 3 plus 5 होता है, यह किस के को लोता है? यह 5 के, 3 के square के को लोता है. Means, जितने भी और numbers होते हैं, हमारे पास continuously, जैसे कह लोता है, 1 plus 3 plus 5 plus 7, जैसे किस के को लोता है? यह 4 के square के को लोता है. So, similarly, जो 49 है, हमारा first part है, जो 49, 49 क्या है? 49 is equal to 7 square, हमारे पता है, 49 के 7 square के equal है. So, means, यह कहा है, first 7 odd numbers का sum. First 7 odd numbers कहा है, 1 plus 3 plus 5 plus 7 plus 9 plus 11 plus 13. So, कितने हो गए है? 7 हो गए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. यह 7 numbers हो गए है. Similarly, अब second part के है, 1, 21. So, 1, 21 क्या है? It is equal to 11 square, और 11 square क्या होता है? First 11 digits का square, तो 1 plus 3 plus 5 plus 7 plus 9 plus 11 plus 13 plus 15 plus 17 plus 19 plus 21. तो यह कितने हो गए? 11, और numbers का sum होता है, 1, 21 के equal. Now, अब जो 9th question है, 9 थोरा सा different question है. 9th question में हमें determine करना है, कि how many numbers lie? तो अब हम क्या करना है? हमें 2 numbers के squares के बीच में digits बताने है. तो first part में क्या है? 12 और 13 के बीच में बताने है, 12 and 13. तो अब 12 के square कितना होता है? 12 square is 144. और 13 के square कितना होता है? is 169. तो इनकी बीच में कितने numbers होंगे? तो number सुझाएंगे total. अब हम क्या करेंगे? 169 में से 144 minus कर देंगे. लेकिन जब हम minus करेंगे तो इसमें क्या है? 169 खुद भी include हो रहा है. तो हम उसे भी minus कर देंगे. तो total कितना आजाएंगे? this is equal to 25 minus 1. which is equal to 24. तो कितने numbers होंगे? 24 होंगे बीच में. अब इसी का second part होंगे है? 25 and 26. तो उसके लिए अगर हम देखें तो 25 का square कितना होता है? it is equal to 625. 26 का square कितना होता है? 676. तो total numbers कितने होंगे? numbers हो जाएंगे इसमें. 676 minus 625 minus 1. तो कितने होंगे? यह 676 minus 626 which is equal to 50. तो total होंगे 50 numbers. और इसका third part क्या है? numbers है 99 and 100. तो third part में 99 and 100 के बीच में कितने integers हैं मैं बताना है? तो 99 का square क्या होता है? यह equal होता है 9, 8, 0, 1 के. similarly, 100 का square क्या होता है? 10,000 होता है. अब total numbers क्या हो जाएंगे? टोटल numbers हो जाएंगे बीच में minus कर देंगे. तो numbers are equal to 10,000 minus 9,801. और इसमें क्याएंगे 10,000 खुद भी include हो जाता है. इसलिए हम उसे भी minus कर देंगे. तो अब जो इससे solve करने पाएगा. total numbers are 198. तो क्या-क्या answer है? 1st पाट का 24, 2nd का 50, and 3rd का 198.